जहां एलविश ने आते साथ फुकरा को बता दिया है कि बाहर उसे बहुत पसंद किया जा रहा है, वहीं अब Aashika ने भी मनीषा को कुछ ऐसा कह दिया जिससे मनीषा समझ गई कि बाहर वो जैड नहीं फुकरा संग पसंद की जा रही है। क्या कहा है Aashika ने ऐसा, हम आपको बताएंगे TV Dhamaka पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जानते ही हैं कि एलविश और Aashika घर के अंदर एंटर हो चुके हैं। घर के अंदर एंट्री के साथ ही जहां एलविश ने फुकरा को साफ-साफ कहा कि वो वाकई में बहुत छा रहा है, वहीं Aashika ने भी आकर साफ कह दिया कि जैड नहीं फुकरा संग जम रही है। यानी कि उसको इस बात की तरफ इशारा कर दिया कि वो फुकरा के साथ ज़्यादा अच्छी लग रही है, जैड के साथ नहीं। तो इतना इशारा जो है वो काफ़ी था। और अब हम आपको बताते हैं कि फुकरा उसको भी एलविश ने साफ-साफ कह दिया है कि बाहर तेरे फैंस ने तहलका मचा रखा है। तो एक बात तो साफ है कि एलविश और Aashika ने आते साथ फुकरा और मनीषा को जो कॉम्प्लीमेंट दिया है, उससे एक बात तो तय है कि ये दोनों समझ ही गए होंगे कि ये दोनों एक साथ बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि जब इन दोनों को ये बात पता चल चुकी है तो क्या अब ये दोनों एक साथ खेलते नज़र आएंगे? वैसे भी इन दोनों का बॉन्ड जो है एक साथ ही खेल रहे हैं, लेकिन क्या अब दोस्ती से बढ़कर इन दोनों के बीच में कुछ देखने को मिलेगा? आप क्या कहेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताएं।